नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। बीते पंद्रह तारीख को देश के JAMIA मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी दोनों जगह जो है पुलिस का जो है स्टूडेंट्स पर एक क्रैकडाउन हुआ। उस क्रैकडाउन में कई छात्रों की हालत जो है काफ़ी गंभीर बनी हुई है। अभी भी कई छात्र जो हैं वो घायल हुए हैं। आखिर ये पूरी चीज़ें कैसे हुई, कैसे ये जो है पूरा अनफोल्ड हुआ, उसको बताने के लिए आज हमारे साथ हैं फ़वाद शाहीन, जो क्विल फाउंडेशन के साथ जुड़े हुए हैं और उनके लिए काम करते हैं। फ़वाद सर, आप और आपके जो है दो टीम जो एक दो जो साथी थे वो जो है फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट को जो है बेसिकली उन्होंने पब्लिश किया है और आप लोग गए थे वहाँ पे। हमारे दर्शकों के लिए अगर आप बता पाएँ, अगर आपके फर्स्ट हैंड जो अकाउंट जो है, आप जब पंद्रह सोलह की सुबह जब वहाँ पे पहुँचे तो आपने क्या देखा वहाँ पे?
जी रवि, पंद्रह की रात में दस साढ़े दस बजे से अलीगढ़ से खबरें आना शुरू हो गई थी कि पुलिस यहाँ पे भी कैंपस इंटर करने की कोशिश कर रही है और देर रात तक बहुत सारी डरान, बहुत सारी दर्दनाक और खौफनाक खबरें अलीगढ़ से आ रही थी। तो एक बजे के आसपास तीन लॉयर्स की टीम, मैं खुद था उसमें, ह्यूमन राइट्स लॉ नेटवर्क के एडवोकेट अमन और ह्यूमन राइट्स लॉ नेटवर्क के एडवोकेट फजल अब्दाली, हम तीनों एक बजे के करीब दिल्ली से निकले जस्ट टू नो कि अलीगढ़ में एक्चुअली क्या हो रहा है और क्या कोई इमीडिएट मदद की ज़रूरत है। चार बजे के आसपास हम यूनिवर्सिटी पहुँचे होंगे। यूनिवर्सिटी की जो शुरुआत है वो बेसिकली यूनिवर्सिटी सर्कल से होती है, जो एक चौराहा है जिसके आधे किलोमीटर से भी कम की दूरी पे यूनिवर्सिटी का मेन गेट है। <coughs> सॉरी, गेट ना, बाब सैयद जिसको कहते हैं। हम जब वहाँ पहुँचे तो यूनिवर्सिटी सर्कल पे बहुत ही हैवी एक आरएएफ का कंटिंजेंट था। सिमिलरली यूनिवर्सिटी के गेट पे एक हैवी कंटिंजेंट था। वहाँ पहुँचते ही जो पहली चीज़ हमने देखी कि बाब सैयद का जो राइट साइड का एक बहुत बड़ा सा गेट है, तकरीबन पंद्रह फीट का गेट होगा वो, शायद उससे भी ज़्यादा, और वो दो पार्ट में दो ग्रिल्स हैं उसमें बहुत बड़े। तो एक जो नीचे का तकरीबन दस फीट का ग्रिल है वो पूरा निकला हुआ था, सिर्फ उसका फ्रेम बाकी था और फ्रेम भी टेढ़ा हो चुका था। तो क्लियरली इंटर करते ही वहाँ पे कुछ वायलेंस के साइंस तो थे। और जैसे ही हम अंदर यूनिवर्सिटी के अंदर से फिर हम मेडिकल कॉलेज के ट्रॉमा सेंटर की तरफ सबसे पहले बढ़े, जहाँ पे हमें पता था कि कुछ स्टूडेंट्स भर्ती हैं। राह उसके रास्ते में जो हमने यूनिवर्सिटी की मेन रोड पे लाइब्रेरी के सामने एक अजीब सा मंजर देखा कि आरएएफ की निगरानी में एक छोटा सा जेसीबी ट्रैक्टर बाइक्स को उठा उठा के ट्रक पे लाद रहा था। ये क्यों हुआ हमें मालूम नहीं, लेकिन बेसिकली पूरे यूनिवर्सिटी के रोड्स पे जितनी भी बाइक्स थी आरएएफ की निगरानी में उनको उठा करके एक ट्रक पे लाद के कहीं ले जाया गया। इसके बारे में हमको कोई फर्दर इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाई। हम जब ट्रॉमा सेंटर पहुँचे तो वहाँ पे काफ़ी सन्नाटा था एक्चुअली उस वक्त हमने लोगों से पूछा भी तो इनिशियली कोई हमसे बात करने को तैयार नहीं था। धीरे धीरे लोगों से जब बात की we could find three students in ICU और ऑफिशियली जो एडमिन की तरफ से वहाँ के, हमें कुछ बताया नहीं जा रहा था कि क्या रात को कुछ स्टूडेंट्स आए भी थे, नहीं आए थे। जो तीन स्टूडेंट्स हमें आईसीयू में मिले, उसमें से एक का हाँ राइट हैंड एम्प्यूटेट किया जा चुका था, एक को कंटिन्यूसली सीजर्स आ रहे थे और एक के सर पे चोट लगी थी और उसके साथी ने हमको बताया और बाद में थोड़ी देर बाद जब उससे बात हुई तो उसने भी कंफर्म किया कि उसके सर पे रबर बुलेट आके लगी थी रात के वक्त। और वो दो छात्रों के बारे में भी जब हमने उनके दोस्तों से थोड़ी और बात की तो उन्होंने बताया कि जिसका हाथ एम्प्यूटेट हुआ है उसके हाथ के पास आके एक TEAR GAS का गोला फटा था हाथ के पास आके, या उसने हाथ रोकने की कोशिश की थी वो क्लियर नहीं था, बट उसके हाथ के पास फटा था जिस वजह से उसका राइट रिस्ट एम्प्यूटेट करना पड़ा। और जिसके सर जो उसको सीजर्स आ रहे थे उसके बारे में ये बताया गया कि लाठी चार्ज में वो ज़ख्मी हुआ है, शायद सर पे लाठी पड़ी है। उसके अलावा हमें ये पता चला कि स्टूडेंट्स यूनियन के प्रेसिडेंट सलमान इम्तियाज़ तकरीबन तीन बजे तक आईसीयू में ही थे। उनके छाती पे या तो पेलेट या तो रबर बुलेट लगी थी, बट वो उस वक्त वहाँ से डिस्चार्ज हो गए थे और उसके बाद कल उस दिन शाम तक उनका कोई पता नहीं था, बाद में उनसे कांटेक्ट हो पाया। ट्रॉमा सेंटर में ऑफिशियली तो हमें कोई आंकड़े नहीं मिले, बट अनऑफिशियली कुछ वहाँ के जो उस वक्त गार्ड्स ड्यूटी पे थे ऑफ द रिकॉर्ड और पैरामेडिकल स्टाफ, उन्होंने हमको बताया कि तकरीबन 60 स्टूडेंट वहाँ आए थे, जिसमें से कि सिर्फ जो क्रिटिकली इंजर्ड थे उनको उन्होंने आईसीयू में रखा। ये तीन प्लस वो स्टूडेंट्स यूनियन प्रेसिडेंट जो बाद में डिस्चार्ज हो गए, बाकी के सारे स्टूडेंट्स को फर्स्ट एड करके वापस भेज दिया गया। स्टूडेंट्स खुद बहुत डरे हुए थे, वो बार बार ये कह रहे थे कि हमारा नाम कहीं मत दीजिएगा, हमारे ऊपर एनएसए लग जाएगा। और हमने पूछा आपको ऐसा ये क्यों लग रहा है, तो उन्होंने कहा जो वो जो जो आरएएफ के लोग एक्शन कर रहे थे वो हमें वो गालियां दे रहे थे, वो इंसल्ट्स निकाल रहे थे और वो बार बार कह रहे थे कि एनएसए डाल देंगे।
क्या वो कम्युनल स्लर्स थे?
कम्युनल स्लर, उनका कहना था कि वो एक तो जनरल गालियां थी प्लस वो आ, मुसलमानों के ऊपर जनरल स्टेटमेंट्स, उनको स्पेसिफिकली किसी को मार रहे हैं तो एड्रेस करके मुसलमान के तौर पे और उसमें गंदी गालियां, कम्युनल स्लर्स क्लियरली निकाल रहे थे। तो ये हमको ट्रॉमा सेंटर में बातें पता चली आई विटनेस अकाउंट से। वहाँ से हम लोग मूव किए सात बजे के आसपास, वहाँ से हम मूव किए। उसके बाद we tried to visit the hostels जहाँ पे हमें बताया गया था कि ये एक्शन हुआ है। सड़कों पे उस वक्त तक सड़कों पे से जो भी निशान थे बाइक्स के, कुछ शीशे वगैरह इधर उधर पड़े थे टूटे हुए बाइक्स के, एक टूटी हुई गाड़ी पड़ी थी, बट उसके अलावा हम जब सुबह चार बजे आए थे तो कुछ चीज़ें सड़क पे पड़ी हुई थी। सात बजे तक ज़्यादातर निशान हट गए थे सड़क के ऊपर से। और हम वहाँ पे जब हॉस्टल्स में गए तो उधर बाबे सैयद से जब आप लेफ़्ट में जाते हैं तो एक पूरी रोड है, आफ्ताब हॉल रोड, जिसमें दो रेजिडेंशियल हॉल्स हैं स्टूडेंट्स के, आफ्ताब हॉल और सर सैयद नॉर्थ। और उसमें उसी के दो हॉस्टल्स में सबसे ज़्यादा हमको आई विटनेस अकाउंट्स मिले, सर सैयद नॉर्थ में और मॉरिसन कोर्ट में, उसके बाद आफ्ताब के सारे हॉल्स में। हमें बच्चों ने ये जो बताया उससे जो हमें समझ में आया कि एक यूजुअल प्रोटेस्ट जो अलीगढ़ में पिछले और जिस दिन से CAB इंट्रोड्यूस हुआ है उस दिन से एक प्रोटेस्ट चल रहा था। उस पंद्रह तारीख को शाम आठ बजे के आसपास, क्योंकि खबर फैल गई थी कि JAMIA में एक्शन हो रहा है, तो और लड़के उस प्रोटेस्ट में इकट्ठा हो गए थे। और लाइब्रेरी कैंटीन से लेके बाबे सैयद तक प्रोसेशन, वो अलीगढ़ का एक यूजुअल प्रोटेस्ट का रूट है, जैसा कि यहाँ पे जंतर मंतर पे लोग निकालते हैं, वहाँ पे वो एक प्रोटेस्ट का रूट है। तो एक प्रोसेशन, कुछ का कहना था कि तीन हज़ार लड़के होंगे, कुछ पाँच हज़ार, कुछ कह रहे थे कि नहीं हज़ार ही लड़के थे। तो आ, कोई वहाँ पे क्लियरली नहीं, हमारा अंदाज़ा है क्योंकि कॉमनली जो लोगों ने हमें बताया उससे लग रहा था कि दो से ढाई हज़ार लड़के रहे होंगे, और उस वक्त लड़के ज़्यादा थे, उस वक्त लड़कियाँ कम थी उस वक्त प्रोटेस्ट में। आ, ये लोग बाबे सैयद की तरफ बढ़े आठ बजे के आसपास, और उस वक्त पुलिस का जो पूरा जत्था था, UP POLICE और आरएएफ, वो हैवी नंबर्स में ऑलरेडी मौजूद थे, लेकिन यूनिवर्सिटी सर्कल पे पहले मौजूद थे। स्टूडेंट्स को आता देख के पुलिस भी आगे बढ़ी और स्टूडेंट्स का हुजूम जो था वो प्रोटेस्ट का जो मेन बॉडी थी वो बाबे सैयद पे रुक गया। कुछ स्ट्रे ग्रुप्स आगे बढ़े यूनिवर्सिटी सर्कल की तरफ, तीस चालीस या पचास साठ बच्चे होंगे जो स्ट्रैंडेड एक ग्रुप बना के नहीं, कुछ लोग यूनिवर्सिटी सर्कल की तरफ भी बढ़े, बट पुलिस जब करीब आने लगी तो यूनिवर्सिटी के गार्ड्स ने गेट को बंद कर दिया। और उसके बाद फिर पुलिस ने स्टूडेंट्स को डिस्पर्स करने के लिए TEAR GAS और रबर बुलेट्स और पेलेट्स फायर करना शुरू किया। उनका कहना था कि हम डिस्पर्स करना चाह रहे हैं, और स्टूडेंट्स वहां से हटे नहीं, स्टूडेंट्स वहीं पे खड़े हुए थे। ये एक डेढ़ घंटे तक चला होगा। दस बजे से पहले ही, दस बजे के आसपास पूरी पुलिस की फोर्स ने गेट को फोर्स किया, उसके ऊपर एक गेट को पुश, एक फोर्स फोर्सफुली गेट के ऊपर एक्शन किया और उसी में गेट का वो जो ग्रिल है वो टूट के बाहर आ गया। उसके बाद पुलिस अंदर आई और लाठी चार्ज हुआ। लाठी चार्ज का टाइम हमने मल्टीपल स्टूडेंट से पूछा तो सबने बोला कि ये दस बजे के अराउंड हुआ। और वो जो पहला लाठी चार्ज था, और लाठी चार्ज के साथ साथ वो अंदर घुस के वो फिर भी TEAR GAS भी फायर कर रहे थे, वो पेलेट्स भी मार रहे थे। उस लाठी चार्ज में पूरा जो क्राउड था वो एक्चुअली डिस्पर्स हो गया। लोगों के उसके बाद के रिकलेक्शंस हैं, जिसके सर पे रबर बुलेट लगी थी जो आईसीयू में था, उसका भी कहना था कि हम लोग वहां से भागे और प्रोटेस्ट की साइड से हम भाग के हॉस्टल्स की तरफ जा रहे थे। जैसे ही आप वहाँ से लेफ्ट लेते हैं तो यूनिवर्सिटी के गेस्ट हाउसेज हैं, स्टाफ क्लब है, तो उस रोड पे उसका कहना था कि हम उस रोड पे थे जिस वक्त पुलिस की रबर बुलेट आके, मतलब उसे, उसको ये नहीं रिकलेक्शन था कि क्या हुआ, उसको ये रिकलेक्शन था कि उसने पुलिस को देखा, उसने फायरिंग होते हुए देखी एंड उसके बाद फिर वो एक सेमी कॉन्शियस स्टेट में था कई घंटे तक। तो ये जो इस तरह के जो हमें रिपोर्ट्स आई इंडिविजुअली लड़कों को मारने की, ये प्रोटेस्ट के ब्रेकअप होने के बाद की थी जब वो भाग रहे थे, और उसी में एक ग्रुप जाके गेस्ट हाउस में छुप गया।
को जो हम आपकी फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट पढ़ रहे थे उसमें ये भी था कि जो है पुलिस जो है वो हॉस्टल्स में घुसी और फिर वहाँ पे भी TEAR GAS मारा है।
जी, तो ये दस बजे के आसपास उन्होंने लाठीचार्ज किया, साढ़े दस ग्यारह तक क्योंकि प्रोटेस्ट डिस्पर्स हो चुका था, पुलिस वो जो हॉस्टल्स हैं उनकी तरफ बढ़ी। ज़्यादातर बच्चे सबसे करीब के हॉस्टल्स भागे थे, पुलिस उन हॉस्टल्स की तरफ बढ़ी और वहाँ पे सर सैयद नॉर्थ जो हॉस्टल है पहले उस पर उन्होंने TEAR GAS फायर करना शुरू की। TEAR GAS, रबर बुलेट्स और पेलेट्स, ये तीन चीज़ें हर किसी ने कंफर्म की। फिर कोई कह रहा था कि स्टन ग्रेनेड भी थे, साउंड ग्रेनेड थे, तो वो उसको हम कंफर्म नहीं कह सकते, बट ये तीन चीज़ें एवरीबडी टोल्ड अस। तो वो सर सैयद नॉर्थ हॉस्टल के अंदर फायर करते रहे, उसका एक आयरन ग्रिल का गेट है वो लॉक्ड था तो वो अंदर नहीं जा पाए। उसके बाद मॉरिसन कोर्ट का हॉस्टल है जहाँ पे के सबसे उन्होंने वायलेंट एक्शन किया उस गेट, क्योंकि वो सर सैयद नॉर्थ के हॉस्टल पे पुलिस फायरिंग कर रही थी, उसके लेफ्ट में मॉरिसन कोर्ट है, वहाँ पे कुछ बच्चे जमा थे। अचानक से पुलिस ने उनको लाठीचार्ज किया, स्टूडेंट्स अंदर गए, वहाँ पे एक बहुत एक बूढ़ा गार्ड था, उसके साथ भी उन्होंने उसको भी असॉल्ट किया जब उसने रोकने की कोशिश की। और आई आई विटनेस स्टूडेंट्स का कहना है कि उस गार्ड को भी उन्होंने कम्युनल गालियाँ दी। उसके बाद जब पुलिस अंदर आई, हॉस्टल में इंटर करते ही राइट साइड, राइट और लेफ्ट दोनों तरफ बच्चों ने अपने आप को रूम्स में बंद करना शुरू किया। तो रूम्स पे बैंग करके वो स्टूडेंट्स को निकाल रहे थे, पीट भी रहे थे। हमने खुद देखा मॉरिसन कोर्ट हॉस्टल जाके कि राइट और लेफ्ट में जो पाँच दस रूम्स हैं दोनों तरफ, उन सब के शीशे टूटे हुए थे। और वहाँ के स्टूडेंट्स का ये कहना था कि पुलिस जब अंदर आई तो राइफल बट से शीशे तोड़ते हुए जा रही थी। और एक रूम में पर्टिकुलरली राइट साइड में जो तीसरा ही रूम है, रूम नंबर 46, उसमें हमने जो देखा कि रूम जब हम गए तो उसके शीशा टूटा हुआ था, उसमें एक जाली थी, वो जाली कटी हुई थी और अंदर रूम में पूरा जला हुआ था, मतलब उसकी दीवार पे जलने की निशानी थी, बिस्तर की बेडिंग जली हुई थी, बिस्तर वगैरह नहीं जला था। और एक बिस्तर के ऊपर TEAR GAS का शेल पड़ा था और कम से कम दो रबर बुलेट, हमने ज़िंदगी में इससे पहले रबर बुलेट की सिर्फ तस्वीर देखी थी, तो दो रबर बुलेट भी पड़े हुए थे। तो वहाँ पे जब हमने पूछा स्टूडेंट से तो उस रूम का तो कोई स्टूडेंट नहीं था, उस रूम का जो में जो स्टूडेंट रहता था उसका भाई हमें मिला और उसके अलावा आई विटनेस जो आसपास के थे उन्होंने बताया कि ये स्टूडेंट्स ने अपने आप को अंदर लॉक कर लिया था और इत्तेफाक से ये प्रोटेस्ट में थे भी नहीं, ये लोग पहले से भी हॉस्टल के अंदर थे, तो इन्होंने अपने आप को अंदर लॉक कर लिया था। पुलिस जब आरएएफ ने खटखटाना शुरू किया, इन्होंने गेट नहीं खोला, तो उस वक्त उन्होंने जाली काट के, बट से शीशा तोड़ के और उनका जो TEAR GAS लॉन्चर था उसे अंदर लगा के TEAR GAS फायर किया और उसमें उसमें ही शायद रबर बुलेट भी फायर किए और TEAR GAS फायर करते ही रूम में आग लगी और वो बच्चे बाहर आए। उस वक्त उन्होंने उनको डिटेन कर लिया। आ, उन बच्चों की कल शाम तक कोई खबर नहीं थी। आ, हमारी आ, कल फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट रिलीज़ करने के कुछ घंटे बाद हमको खबर मिली कि वो वो बच्चा जिसका रूम था उसके अलावा दो और स्टूडेंट्स थे, वो तीनों को रिलीज़ कर दिया गया है, डिटेन थे वो। तो ये मॉरिसन कोर्ट की मतलब फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन थी। उसके अलावा बहुत सारी प्रतिक्रिया आ रही है, पुलिस कह रही है कि हम इंटर नहीं किए, बट उसकी सीसीटीवी फुटेज भी मौजूद है और हमने खुद आंख से देखा और फोटोग्राफ्स लिए कि रूम के अंदर एक TEAR GAS शेल है और रबर बुलेट्स हैं और रूम जला हुआ है। तो वो तो बहुत ही क्लियर एविडेंस है कि पुलिस ने अंदर आके फायरिंग की थी।
ठीक। <clears throat> फ़वाज़, जो जो दूसरा जो मेरा सवाल है आपसे वो ये है कि आ, मैं ये कहूँ कि ये प्रोटेस्ट जो है CAB या CAA को लेकर जो प्रोटेस्ट है वो all over across the country हो रहे हैं, राइट? हमने जो पुलिस का बारबरिज्म जो है वो जेएनयू के स्टूडेंट्स पे भी देखा, उनके ऊपर भी लाठीचार्ज हुआ सारी, लेकिन इसी बीच एक जो चीज़ बार बार आ रही है वो ये कहा जा रहा है कि जो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन हैं उनको डेलिबरेटली जो है टारगेट किया जा रहा है। How do you see this?
देखिए, ये तो एक तो कॉमन चीज़ है हिंदुस्तान में, स्टूडेंट हो चाहे लेबरर हो चाहे वर्कर हो, जो भी प्रोटेस्ट करता है पुलिस उसके ऊपर एक ब्रूटल एक्शन करती है और प्रोटेस्ट डिस्पर्स करने के लिए पुलिस हर तरह के हथकंडे अपनाती है। That is seen and that is known. जो JAMIA और अलीगढ़ में हुआ है उसमें पुलिस ने सिर्फ प्रोटेस्ट को डिस्पर्स नहीं किया है, जो कि अपने आप में कोई जस्टिफिकेशन नहीं है वायलेंस का, बट अगर आप उसे मान भी लें, पुलिस ने सिर्फ प्रोटेस्ट नहीं डिस्पर्स किया है, यूनिवर्सिटी के अंदर आके स्टूडेंट्स को मारा है, यूनिवर्सिटी प्रॉपर्टी को डैमेज किया है, स्टूडेंट्स की प्रॉपर्टी को, बाइक्स बाइक्स को तोड़ना, उठा के ले जाना, इन सब चीज़ों का कोई रैशनल नहीं है प्रोटेस्ट ब्रेकअप करने से। ये क्लियरली एक इंटेंट दिखा रहे हैं कि यहाँ सिर्फ प्रोटेस्ट नहीं ब्रेकअप करना था, एक सबक सिखाने का एलिमेंट भी इसमें शामिल था। इसके साथ ही मैं एक और चीज़ कहूँगा, जो बाकी यूनिवर्सिटीज़ में हिंदुस्तान में प्रोटेस्ट हो रहा है उसमें भी, उसमें इस तरह की ब्रूटैलिटी पुलिस नहीं दिखा रही है। यहाँ पे ना सिर्फ ब्रूटैलिटी दिखाई, विजिबिलिटी के साथ ब्रूटैलिटी, पब्लिकली ब्रूटैलिटी दिखाई, दिन दहाड़े, मतलब बहुत छुप के नहीं किया, ओपनली किया, कैमरों में चीजें कैद हुई। मेरा अपना ये अंदाजा है पूरे हिंदुस्तान में इस वक्त सिटीजन अमेंडमेंट के खिलाफ एक प्रोटेस्ट हो रहा है, समान नागरिकता के अधिकार के लिए एक प्रोटेस्ट हो रहा है, NORTH EAST में भी हो रहा है, बंगाल में भी हो रहा है, हर तबके से हो रहा है। इसको सरकार की तरफ से एक मुस्लिम प्रोटेस्ट का रंग देने की कोशिश की जा रही है कि ये महज मुसलमानों का प्रोटेस्ट है। डेफिनेटली मुसलमान इससे इससे पीड़ित हैं और इसकी वजह से आप बाहर आए हैं, लेकिन ये सिर्फ ना तो मुसलमानों का मुद्दा है ना सिर्फ उनका प्रोटेस्ट है। ये जो एक्शन पंद्रह तारीख को हुआ, दो ऐसी यूनिवर्सिटीज जो पूरी दुनिया में इंडियन मुस्लिम से आइडेंटिफाई होती हैं, JAMIA और अलीगढ़, उनमें इतना डेमोन्स्ट्रेटिव ब्रूटल वायलेंस करने का एक ही वजह मुझे समझ में आती है, ये इस नैरेटिव को सीमेंट करना चाहते थे कि ये मुस्लिम्स का प्रोटेस्ट है, मुस्लिम इंस्टीट्यूशंस पे वायलेंस हुआ। तो ये एक नैरेटिव बनाना चाह रही है सरकार, इस वजह से उन्होंने खास करके अलीगढ़ JAMIA को टारगेट किया और उन्हें इस इतना डेलिबरेट ब्रूटैलिटी यहाँ पे दिखाई, वरना ये प्रोटेस्ट पूरे हिंदुस्तान में चल रहा है।
फ़वाज़, आखिरी सवाल हम आपसे पूछेंगे। CAA को जो है अलग अलग लोगों ने अलग अलग ढंग से देखा है, उसके खिलाफ जो है SUPREME COURT में पिटीशंस भी मतलब आज फाइल हुई हैं। आज मतलब उन्होंने कहा कि जनवरी में हम सुनवाई करेंगे। आप एडवोकेट भी हैं, है ना? आप अगर मैं आपसे समझना चाहूँ ये कि जो है आप इसके बाद का आगे का रास्ता कैसे देखते हैं?
देखिए, सिटीजन्स अमेंडमेंट बिल, हमको पूरी उम्मीद है कि अगर SUPREME COURT इसको हियरिंग देना ही, आज नहीं तो कल उनको देनी पड़ेगी। उन्होंने नोटिस पिटिशंस एक्सेप्ट कर लिए हैं, जनवरी में उन्होंने नोटिफाई किया है।
जनवरी में उन्होंने कहा।
अगर SUPREME COURT में कॉन्स्टिट्यूशनल स्टैंडर्ड्स पे इसको चेक किया जाएगा तो ये टेस्ट नहीं स्टैंड कर सकता। ये क्लियरली आर्टिकल 14 के अगेंस्ट है, इसमें क्लियरली रिलीजन की बेसिस पे एक डिस्क्रिमिनेशन है और उस डिस्क्रिमिनेशन का कोई रीजनेबल नेक्सस नहीं है, क्योंकि जो प्रोसिक्यूशन की बात की जा रही है, एक तो आप प्रोसिक्यूशन आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे किसी को सिटीजनशिप देते हुए, दूसरा ये कि अगर सरकार को प्रोसिक्यूशन की इतनी फिक्र है तो वो क्यों सिर्फ तीन मुल्क, तीन ज्योग्राफिकल लोकेशन और पांच मजाहिब की बात, पांच रिलीजन्स की बात कर रहे हैं। हमारे साउथ में श्रीलंका है जहां तमिल्स के साथ इतना प्रोसिक्यूशन हुआ है, एक बड़ी तमिल रेफ्यूजी पॉपुलेशन इंडिया में रहती है। हमारे बराबर में म्यांमार है जिसकी रोहिंग्या पॉपुलेशन यहाँ पे रेफ्यूजी के तौर पे रहती है। हमारे नॉर्थ में चाइना है जहाँ उइघर्स एक पर्सिक्यूटेड माइनॉरिटी हैं। तो अगर प्रोसिक्यूशन की बात थी तो हम तो सराहते हैं कि पर्सिक्यूटेड माइनॉरिटीज़ के लिए सरकार कुछ भी करे। हम तो ये डिमांड करेंगे कि सरकार एक रेफ्यूजी कन्वेंशन को पहले रेटिफाई करे, रेफ्यूजीज़ की इतनी फिक्र है तो, और एक अच्छा असाइलम लॉ बनाए जो दुनिया के हर पर्सिक्यूटेड इंडिविजुअल को इंडिया में असाइलम दे। India should be a beacon of hope for the whole world. तो ये जो सरकार ने किया ये क्लियरली एक कम्युनल NRC के प्रोसेस से लिंक्ड है और इसका एक बहुत ही सिटीजनशिप को कम्युनल बेसिस देने की ये पहली कोशिश है। हमें यकीन है कि कोर्ट अगर इसको कॉन्स्टिट्यूशनल ग्राउंड्स पर टेस्ट करता है तो इसको सस्टेन करने का कोई बेसिस नहीं बचेगा। और नेक्स्ट स्टेप हमारी उम्मीद कोर्ट से भी है, लेकिन कोर्ट से पहले हमारा मुतालबा सरकार से है कि आप सिटीजन्स के इक्वल सिटीजनशिप का जो डिमांड आ रही है उसको कबूल कीजिए और खुद ही इसको ख़त्म कर दीजिए।
ये थे ये थे फ़वाद शाहीन क्विल फाउंडेशन से। फ़वाद, आपका हमसे बात करने के लिए शुक्रिया। और न्यूज़ क्लिक देखने के लिए आपका शुक्रिया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो हमें फेसबुक पे लाइक कीजिए न्यू और यूट्यूब पे सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।